हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम शिवलिंग का अभिषेक प्रतिदिन कैसे करते हैं, यानी कि प्रतिदिन हम शिवलिंग की पूजा कैसे करते हैं। सबसे पहले तो हम एक पात्र ले लेंगे, उस पात्र पर हम स्वास्तिक का चिन्ह बना लेंगे या आप ओम भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद हम शिवलिंग इस पर विराजमान कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने शिवलिंग को विराजमान कर लिया है। भगवान शिव शंकर भोले भंडारी का अभिषेक करेंगे। तो अभिषेक करने के लिए सबसे पहले हम जल से अभिषेक करेंगे। यहाँ पर हम शुद्ध जल ले लेंगे। शुद्ध जल से हम शिव शंकर भोले भंडारी का अभिषेक करेंगे और इसके बाद हम कच्चे दूध से अभिषेक करेंगे। देखिए भगवान शिव शंकर भोले भंडारी को कच्चा दूध समर्पित किया जाता है। गर्म किया हुआ दूध हमें नहीं लेना है। दूध से अभिषेक करने के बाद हम फिर से जल से अभिषेक कराएंगे। तो इस तरह से तीन बार हमें शिवलिंग को स्नान कराना होता है। शुद्ध जल से दोबारा अभिषेक करने के बाद अब हम दिया जला लेंगे। शुद्ध देसी घी का दिया जलाएं। अगर देसी घी का दिया ना जला सके तो तिल के तेल का भी दिया जला सकते हैं। इसके बाद हम चंदन से तिलक करेंगे। तो देखिए तिलक करने के लिए आप सफेद या पीले रंग का चंदन ले सकते हैं। भगवान शिव शंकर भोले भंडारी को चंदन या भस्म का तिलक किया जाता है। इसके बाद हम अक्षत समर्पित करेंगे। अक्षत समर्पित करने के बाद हम वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे। तो देखिए आप प्रतिदिन जब पूजा करते हैं शिवलिंग की तो आप वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर दें। और कभी जब बड़े त्योहार होते हैं जैसे शिवरात्रि वगैरह होती है तो आप जनेऊ समर्पित कर सकते हैं। अब हम धूप दीप दिखाएंगे। और देखिए अगर आपके पास फूल है तो आप फूल समर्पित कर सकते हैं, अगर फूल नहीं है तो आप बगैर फूल के भी प्रतिदिन शिवलिंग की पूजा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास फूल है तो मैं फूल समर्पित कर दूंगी। इसके बाद हम लोग भोग समर्पित करेंगे। तो भोग में आप मेवे ले सकते हैं, मिश्री ले सकते हैं या कोई भी फल जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो फल ले सकते हैं। रोजाना जिस भी चीज का आप भोग लगाना चाहते हैं, जो भी आसानी से घर पे अवेलेबल हो आप उस चीज का भोग लगा सकते हैं। फागुन का महीना है तो फागुन के महीने में आप बेर का भोग लगाएं, बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इस तरह से हम भोग समर्पित करेंगे और उसके बाद हम शिव शंकर भोले भंडारी की आरती करेंगे। आरती करने के बाद हमारी पूजा पूर्ण हो जाएगी। फ्रेंड्स बहुत ही सरल विधि से हम प्रतिदिन शिवलिंग की पूजा कर सकते हैं। अगर आप घर पे शिवलिंग रखते हैं तो प्रतिदिन इस विधि से आप शिवलिंग की पूजा कर सकते हैं। पूजा के कुछ समय बाद जब दिया शांत हो जाए उसके बाद जो अभिषेक का जल है इसको प्रसाद स्वरूप घर में सभी लोग ग्रहण कर सकते हैं या आप इसको किसी भी पौधे में डाल सकते हैं। तुलसी के पौधे में हमें इस जल को नहीं डालना है। तुलसी के अलावा आप किसी और पौधे में ये जल डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमें प्रतिदिन शिवलिंग की पूजा करनी होती है। फ्रेंड्स भगवान शिव शंकर बहुत ही भोले होते हैं। थोड़ी सी पूजा और थोड़े से प्रयास से ही प्रसन्न होकर मनवांछित फल देते हैं, यानी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। फ्रेंड्स शिव शंकर भोले भंडारी की प्रतिदिन की पूजा अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।